Now guys यहाँ पर टेक्नोलॉजी दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है एंड यहीं पे उनमें से एक चीज आती है अपने फोन का डिस्प्ले। जी हाँ, डिस्प्ले जो भी हम यूज करते हैं उसके रिफ्रेश रेट बढ़ रहे हैं, टच सैम्पलिंग रेट बढ़ रहा है एंड इसी के साथ आपने एक और फिनोमिना सुना होगा भैया, Black Crush इशू या Green Tint issue. तो फाइनली जो है आज यहाँ पर आपको सारे डाउट्स यहाँ पर क्लियर करके दूंगा कि भैया ये इशू होते क्या हैं, कैसे होते हैं एंड क्या इन्हें फिक्स किया जा सकता है एंड क्या आपको इनको ध्यान में रख के अपना अगला फोन लेना चाहिए कि नहीं। सारी चीजें वीडियो का आखिर तक पता चल जाएगी, वीडियो को आखिर तक देखते रहिए ताकि आपके सारे डाउट्स यहाँ पर क्लियर हो जाए। और अगर तुम चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि उनको भी पता चले कि ये इशू क्या है। और now guys यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं Black Crush इशू के बारे में। Black Crush मतलब आप समझ ही रहे होंगे कि ब्लैक को जो हमने क्रश कर दिया है, यही इसका बेसिकली मतलब है। सो ब्लैक कलर जो होता है यहाँ पर वो बहुत ज़्यादा डार्क हो जाता है, या आप बोल सकते हैं कि आपकी जो शेडो है, शेडो की डिटेलिंग कम विजिबल होना, इस चीज़ को हम Black Crush इशू कहते हैं। Issue issue Practically भी ये चीज़ हम आपको दिखाएंगे, बट यहाँ पर जो Black Crush इशू होता है ये यहाँ पर बहुत ही लो ब्राइटनेस में आपको विजिबल होगा।
Well done.
मतलब जो Green Tint है, ब्लैक क्रश है, ये दोनों लो ब्राइटनेस में आपको विजिबल रहेंगे। जब 10 से 20% आपके फोन की ब्राइटनेस होगी तब आपको कुछ इस टाइप का इशू देखने को मिलेगा। Now guys यहाँ पर आप इस इमेज में देख सकते हैं जो राइट साइड में आपको यहाँ पर दीवार की पूरी डिटेलिंग वगैरह देखने को मिल रही है, बट वहीं पे बात करें लेफ्ट साइड वाली इमेज में आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको डिटेलिंग कम देखने को मिलेगी, इवन आपको ऊपर की दीवार यहाँ पर विजिबल ही नहीं दिखेगी। सो ये जो इशू आता है ये Black Crush इशू की वजह से होता है। सो, आपने देखा यहाँ पर जो शेडो थी वो यहाँ पर जिन फोन में Black Crush इशू है वहां पर विजिबल नहीं रहती है, वहां पर जो डार्क एरिया वाला पोर्शन रहता है वो आपको क्लियरली विजिबल नहीं रहेगा। जिन फोन में डार्क क्रश इशू नहीं है उनमें अच्छे से, मतलब बहुत ज्यादा अच्छे से नहीं, थोड़ा बहुत आपको फर्क देखने को मिलेगा। सो, ये इशू शायद आपको कुछ कुछ फ़ोन में देखने को मिलेगा एंड आपको क्या इसके लिए टेंशन लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, तो मैं आपको बोलूँगा डेफिनेटली बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए कि अनटिल अनलेस आप बहुत ज़्यादा मतलब यहाँ पर 10 से 20% में ही दिन भर अपने फ़ोन को यूज़ करते हैं एंड ऊपर से उसमें अंधकार वाली, बिल्कुल अंधेरा कायम रहे वाली चीज़ें देख रहे होते हैं, तब आपको ज़्यादा यहाँ पर कंसर्न होने के जो है थॉट आना चाहिए। अदरवाइज जो है यहाँ पर डे टू डे लाइफ में आपको इतना ज़्यादा इसका पता ही नहीं चलेगा। एंड बहुत ज़्यादा अगर ये इशू आ रहा है तो कंपनी वाले इसे ओटी अपडेट के थ्रू फिक्स कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है थोड़ा बहुत डिस्प्ले का अगेन कैलिब्रेशन करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर डार्क एरियाज काफ़ी ज़्यादा डार्क हो जाते हैं, तो उनको जो है कंपनी वालों को अपडेट देके इस चीज़ को फिक्स करना पड़ेगा।
नाउ यहाँ पर अगला इशू आता है भैया Green Tint issue. ये इशू जो है आजकल बहुत ज़्यादा कॉमन हो रहा है, बहुत ज़्यादा फ़ोनों में आपको देखने को मिल रहा है। सबसे पहले बात कर लेते हैं ये Green Tint issue होता क्या है। सो बेसिकली जो Green Tint issue है या पिंक टिंट इशू है या कोई और कलर का टिंट इशू जिसे हम बोलते हैं, ये क्या होता है, यहाँ पर आपका जो डिस्प्ले है इसमें वेरियस कलर्स जो है आपको देखने को मिलते हैं, बट ये सभी जो है R G B red green blue का कॉम्बिनेशन से ही सारे कलर बनते हैं। सो यहाँ पर जो है अगर आपके फ़ोन में Green Tint issue है तो आपको जो है ग्रे एरिया थोड़ा सा ग्रीनिश देखने को मिलेगा। अगर पिंक टिंट इशू है तो आपको ग्रे एरिया थोड़ा सा पिंकिश देखने को मिलेगा। सो इस टाइप से ये जो इशू है आपको अपने फ़ोन में देखने को मिल सकता है अगर आपके फ़ोन में कलर का कुछ DEFECTIVE चीज़ें हैं। एंड एक और चीज़ यहाँ पर मैं बताना चाहता हूँ, जो Black Crush इशू है, ऊपर से ये जो Green Tint issue है, ये बेसिकली ओलेड और एमोलेड पैनल्स में ज़्यादा देखने को मिलते हैं। एलसीडी आईपीएस पैनल में ये आपको ना के बराबर देखने को मिलेंगे, क्योंकि वहां पर जो है मैकेनिज्म अलग होता है, यहाँ पर मैकेनिज्म अलग होता है। जो Green Tint issue है ये प्रोड्यूस कैसे होता है, मतलब कि सभी डिस्प्ले में तो आपको देखने को नहीं मिलेगा, कुछ कुछ डिस्प्ले में देखने को मिलता है। तो आजकल क्या होता है, जो कंपनीज है दुनिया भर के फोन बना रही है, आए दिन नए नए फोन आते रहते हैं, यहाँ पर फैक्ट्री में फोन्स वगैरह बन रहे होते हैं, तो इसमें जो ये आरजीबी कलर्स रहते हैं इनको यहाँ पर ठीक तरह से मोबाइल में कैलिब्रेट करना होता है, क्योंकि एमोलेड और ओलेड पैनल्स में ऐसा रहता है एक पिक्सल होता है, उस पिक्सल्स के अंदर भी बहुत सारे सब पिक्सल्स होते हैं। सो सभी को यहाँ पर अच्छे से अलाइन करेंगे तो आपको कुछ ऐसा इशू देखने को नहीं मिलेगा। बट वहीं पे अगर कंपनी वालों ने कलर कैलिब्रेशन अच्छे से नहीं किया है, बेसिकली कलर को जो है यहाँ पर फॉर्मेशन अच्छे से नहीं किया during the manufacturer of display, तब जो है आपको ये इशू देखने को मिलता है। आजकल कंपनी जो है नए दिन आए दिन अपने अपने नए नए फ़ोन लॉन्च करती है, तो सभी में जो है सेम कैलिब्रेशन की टेक्निक यूज़ करके मास में जो है एक ही टाइप का कैलिब्रेशन कर देती है, जिसकी वजह से कुछ बैचेस में यहाँ पर आपको कलर कैलिब्रेशन का और यहाँ पर डिफेक्ट देखने को मिलता है। बेसिकली ये जो इशू है ये और ज़्यादा यहाँ पर बढ़ जाते हैं जैसे जैसे आपका रिफ्रेश रेट हायर होता जाता है। जैसे 120 हर्ट्ज है, उसके बाद 144 हर्ट्ज है, 90 हर्ट्ज में कम देखने को मिलेगा, 120 हर्ट्ज में ज़्यादा, 144 में और ज़्यादा। सो इस टाइप से जो है जितना ज़्यादा रिफ्रेश रेट बढ़ता जाता है उसके साथ अगर कैलिब्रेशन डिस्प्ले का अच्छे से नहीं हुआ है तो यहाँ पर आपको Green Tint issue या कुछ ऐसे कलर के इशू आपको डिस्प्ले में देखने को मिल सकते हैं। एंड Green Tint issue भी यहाँ पर 10 से 20% की ब्राइटनेस में ही आपको विजिबल रहता है। इशू को पता लगाने के लिए आप सिंपली इस इमेज को डाउनलोड कर सकते हैं एंड लाइट की ब्राइटनेस आपको धीरे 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 करके यहाँ पर बढ़ानी है एंड आपको देखना है कि यहाँ पर कोई भी ग्रे डब्बा ग्रीन तो नहीं हो रहा है। सो अगर ग्रीन हो रहा है तो समझ जाइए आपके फ़ोन में यहाँ पर Green Tint issue है, अदरवाइज Green Tint issue नहीं। ना यहाँ पर आप देख सकते हैं इन सभी फ़ोन में आपको कहीं ना कहीं कुछ कुछ अमाउंट ऑफ ग्रीन कलर थोड़ा सा ज़्यादा ग्रीनिश देखने को मिलेगा, But day to day life में आप इनमें बहुत ज़्यादा ऑब्जर्व नहीं करेंगे। पहले mi 11x में बहुत ज़्यादा था, बट अभी जो है OTA अपडेट के बाद से थोड़ा थोड़ा यहाँ पर कम हो गया। सो green tint issue के लिए आपको टेंशन लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, तो इसका एक जवाब मैं ये दूंगा। सो अगर आपके फ़ोन में स्टार्टिंग में कुछ ऐसा इशू आ रहा है, बहुत ज़्यादा यहाँ पर कलर टिंट इशू हो रहा है, जैसे आप इमेजेस में देख सकते हैं इस टाइप का हो रहा है, तो आप फ़ोन को रिटर्न कीजिए, आपको रिप्लेसमेंट मिलेगा। रिप्लेस वाले प्रोडक्ट में देखिए कि सेम इशू आ रहा है तो उसे जो है आपको वापस भेजना होगा, क्योंकि यहाँ पर कुछ कुछ बैच में जो है ये कलर डिफेक्टिवनेस बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। जैसे mi 11x में मिला था, iQOO 7 में भी मिला था, बट लेटर ऑन अपडेट के साथ इसे थोड़ा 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 करके कम कर दिया। I hope so यहाँ पर आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे green tint and black crush issue के रिगार्डिंग। एंड बेसिकली ये दोनों इशू लो ब्राइटनेस में ही देखने को मिलता है। अगर बहुत कम है तो मैं बोलूँगा इसे आप यूज टू हो जाएंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा कुछ टाइम में। बहुत डार्क एनवायरनमेंट होना चाहिए एंड लो ब्राइटनेस होना चाहिए, तब भी आपको ये जो चीज़ें हैं विजिबल होंगी, otherwise good to go. So guys I hope so सारे डाउट्स यहाँ पर क्लियर हो गए होंगे। नहीं क्लियर हुए तो नीचे कमेंट सेक्शन में अपने डाउट पूछ सकते हैं। इवन Instagram टेलीग्राम पे भी आप कनेक्ट हो सकते हैं, सभी की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। मिलते हैं ऐसी किसी न्यू इंटरेस्टिंग धांसू वीडियो के साथ। टिल देन जय हिंद, take care and stay fit.